मेरे देश की धरती।
सभी किसान भाइयों को नमस्कार। मैं गुरबाज सिंह विर्क, गांव डबरी, डिस्ट्रिक्ट करनाल, हरियाणा से आपसे रूबरू हो रहा हूं। पिता समान बुजुर्गों, नौजवान साथियों, मेरी माताएं और बहनें जो कृषि से सहायक क्रियाओं में किसान भाइयों का कंधे से कंधा मिलाकर सहयोग देती हैं, मैं उन सभी को नमन करता हूं, नमस्ते करता हूं, सत श्री अकाल। किसान भाइयों, जहां किसान ने अपने खून और पसीने के साथ इस धरती माता को सींचने का काम किया, वहाँ हमारे कृषि वैज्ञानिकों ने किसान भाइयों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर काम किया। उनकी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने में हमेशा कारगर सिद्ध कार्य किए उन्होंने, और इसी के साथ साथ हमेशा वो कर्मठता के साथ और परिश्रम के साथ हमारे को नई किस्में ईजाद करके देते रहे हैं, ताकि जो किसान भाइयों की उत्पादन लागत कम हो और उत्पादन ज़्यादा हो, ताकि जो उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत हो सके, उसमें सुधार हो सके। सन 2022 में भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली के द्वारा एक मेले का आयोजन किया गया, जिस मेले में तीन किस्मों का आवंटन किया गया। बासमती की ये किस्में थी पूसा बासमती 1847, पूसा बासमती 1885, पूसा बासमती 1886। मैं जिस फील्ड में खड़ा हुआ हूँ और जिसका वीडियो शूट कर रहा हूँ वो पूसा बासमती 1847 है। पूसा बासमती 1847 पूसा बासमती 1509 का संशोधित रूप है। पूसा बासमती 1509 में दो तरह के जीन डाले गए हैं। उस जीन वो जीन डालकर इस किस्म को विकसित किया गया है। आप देख सकते हैं इस खेत को, कितना हरियाली में ये खेत है और पीला होकर ये अपनी परिपक्व अवस्था की तरफ अग्रसर हो रहा है। 90% के आसपास इसकी परिपक्व अवस्था पूरी हो चुकी है। लेबर हमारे पास पहुंच चुकी है बिहार से, मधेपुरा से। दो चार दिन में मौसम खराब है, बारिश का आगाज़ होने की संभावना है। अगर बारिश नहीं होती है, एक दो रोज़ में इसकी कटाई की जाएगी। वीडियो आपके साथ शेयर ज़रूर किया जाएगा, इसका उत्पादन कितना हुआ वो भी शेयर किया जाएगा। किसान भाइयों, पूसा बासमती 1509 में दो तरह के जीन डाले गए हैं, bacterial leaf blast, bacterial leaf blight और शीत ब्लास्ट जैसी भयानक बीमारियों के प्रति टकराव करने की शक्ति इस वैरायटी में डेवलप की गई है। दूसरी बात, इस वैरायटी का तना इतना मजबूत है कि आप मानेंगे कि जैसे परमल धान खड़ा हुआ है, गिरने की कोई भी आशंका नहीं है, एक भी पौधा नहीं गिरा। हमारे पास आठ एकड़ के आसपास यह किस्म लगी हुई है।
ये अलग अलग पखवाड़ों में लगी हुई है अलग अलग तरीकों में लगी हुई है। जिस खेत में मैं खड़ा हुआ हूँ, ये लगभग चौदह जुलाई का फील्ड लगा हुआ है। उसके बाद हमारे पास एक बाईस बाईस जुलाई का है। फिर उसके बाद हमारे पास सताईस जुलाई का फील्ड लगा हुआ है। सबसे लास्ट जो फील्ड लगा हुआ है, पूसा बासमती पंद्रह पूसा बासमती अठारह सैंतालीस का, वो एक अगस्त का है। मैं आपको दिखाऊंगा भी अंत में। और किसान भाइयों, इसका जो उत्पादन है वो आठ एकड़ में किया जा रहा है, जो किसान भाइयों के लिए उपलब्ध रहेगा। किसान भाई इसका बीज ले सकते हैं और इसकी पौध की पौध भी तैयार की जाएगी किसान भाइयों में वितरण के लिए, क्योंकि जो आ, किसान भाई हमारा पौध का भी कार्य है, हम पौध का भी उत्पादन करते हैं, तो किसान भाइयों से अनुरोध रहेगा जो किसान भाई दूर दराज से हैं, जिनको बीज की उपलब्धता नहीं हो पाएगी, वो किसान भाई इस बीज की पौध भी ले सकते हैं ताकि जो वो अपने बीज का उत्पादन कर सके। मेरा आप सभी सभी किसान भाइयों से हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन है, वीडियो को लाइक और शेयर दूसरे किसानों के साथ ज़रूर करें। एक किसान होने के नाते आ, मैं आपसे यह अपील कर रहा हूँ कि वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। किसान दोस्तों, इसके गुणवत्ता की बात करते हैं तो इसमें कोई भी बीमारी का प्रकोप नहीं है। एक स्प्रे हमने इसमें ज़रूर दिया है, बालियाँ निकलते समय एमिस्टार टॉप का और साथ में लेमडा साइलोथ्रिल सी एस फोर पॉइंट नाइन का हमने स्प्रे दिया था और उसके बाद उसमें कोई स्प्रे नहीं दिया है। आप देख सकते हैं इसमें जो फील्ड है, आप पीछे दूर तक नज़र डालें तो इसका फील्ड अपनी आज भी आ, अपनी परिपक्व अवस्था के बिल्कुल आ, पीक पे ऊपर है, लेकिन इसका जो पौधा है आज भी बिल्कुल ऊपर से लेकर नीचे तक हरा है। इसकी गुणवत्ता की यह मुख्य विशेषता है। इसमें कोई भी बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट, ना बैक्टीरियल लीफ ब्लास्ट, शीत बीमारी, शीत ब्लाइट जैसी कोई भी भयानक बीमारी का प्रकोप देखने को नहीं मिला है। इसके चावल की गुणवत्ता की बात करते हैं तो इसका जो चावल है, जो इसका दाने का आकार है, वो लगभग ग्यारह इक्कीस के साथ मेल खाता है, पूसा बासमती ग्यारह इक्कीस के साथ। तो ये बहुत अच्छा एडवांटेज किसानों के साथ रहेगा। जो किसान भाई आ, अगर किसान भाई को अच्छा दाम मिल जाता है, ग्यारह इक्कीस वाला दाम मिल जाता है, तो <coughs> किसान भाइयों के लिए ये बहुत अच्छी बात रहेगी कि उनके लिए एक अच्छा दाम मिलना, ताकि जो उनकी जो आर्थिक स्थिति है वो मजबूत होगी। पूसा बासमती अठारह सैंतालीस, पूसा बासमती अठारह सैंतालीस जो है वो पंद्रह जीरो नौ से उत्पादन देने की क्षमता ज़्यादा है। आ, दो क्विंटल से तीन क्विंटल से लेकर पाँच क्विंटल अधिक उत्पादन देने की क्षमता है। अगर फार्मर फील्ड की बात करें, यूनिवर्सिटी ये रिकमेंड करती है कि इसका उत्पादन बाईस क्विंटल से लेके अट्ठाईस क्विंटल के आसपास लिया जा सकता है, सत्ताईस क्विंटल के आसपास लिया जा सकता है। लेकिन अगर फार्मर फील्ड की बात करते हैं तो बहुत सारे किसानों ने इसका उत्पादन अधिक भी लिया है, अब लेने की संभावना भी है। और इसी के साथ साथ क्योंकि पूसा बासमती सोलह बानवे जो थी उसने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है। उत्तराखंड में जो गेती लगाई गई थी जुलाई के महीने में वो हार्वेस्ट हुई है। यूनिवर्सिटी ने, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली ने उसका उत्पादन 22 से 27 क्विंटल बताया था, लेकिन किसान भाइयों ने उसका उत्पादन 35 क्विंटल भी लिया है। ये बहुत बड़ा उत्पादन है और किसान भाइयों की जो आय हुई है प्रति एकड़ अस्सी हज़ार से लेके सवा लाख के आसपास हुई है। अनुमान कर रहे हैं कि पूसा बासमती अठारह सैंतालीस किसानों को निराश नहीं करेगी, किसानों की आर्थिक स्थिति को मजबूत करने में इसका महत्वपूर्ण योगदान रहेगा। इसका एडवांटेज पूसा बासमती सोलह बानवे से भी अधिक है, क्योंकि पूसा बासमती सोलह बानवे में थोड़ा लॉजिंग की दिक्कत है, गिरने की शंका बनी रहती है, हवा तेज आती है तो उसमें गिरने की शिकायत हो जाती है। लेकिन इसमें लगातार करनाल में पिछले पाँच दिन से ज़बरदस्त बारिश हुई, लेकिन एक भी पौधा इसका नहीं गिरा है। ये सबसे बड़ी एडवांटेज है। हमारे बुज़ुर्ग लोग जो कहते हैं, हम भी कहते हैं, जो फसल खड़ी होकर उत्पादन देती है वो गिरी हुई उत्पादन कभी नहीं दे सकती। इसलिए ये पॉइंट नोट किया जाए किसान भाइयों कि इसका जो, जो तना है वो बहुत मजबूत है। इसका बीज उत्पादन में आठ एकड़ लगे हुए हैं। वो बीज सारे का सारा हम भंडारण करेंगे। जो किसान भाई लेना चाहते हैं वो हमसे संपर्क कर सकते हैं। जिस किसान भाइयों को बीज नहीं मिलेगा वो हमारे से पौध भी ले सकते हैं, नर्सरी ले सकते हैं। हमारे पास भेजने की भी व्यवस्था है, हम आपके पास भेज भी देंगे ताकि जो आपका बीज उत्पादन हो सके। इसी के साथ आ, मैं आपको खेत दिखाना चाहूँगा, इसका पौधा दिखाना चाहूँगा, इसका तना कितना मजबूत है और दाने का आकार कैसा है वो भी मैं आपके साथ साझा करूँगा। इसकी गुणवत्ता का स्तर बहुत बढ़िया है, इसका जो दाने का आकार है वो भी बहुत बढ़िया है। इसके दाने की पहचान करनी बहुत इजी है। आ, कोशिश करें आप इसको पंद्रह सौ नौ और पूसा बासमती सोलह बानवे के साथ कोरिलेट ना करें। आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूं मैं। मैं गुरबाज सिंह विर्क, गांव डबरी, डिस्ट्रिक्ट करनाल, हरियाणा से आप, आपसे रूबरू हो रहा हूं। किसान दोस्तों, आप देख सकते हैं इसके बीज की गुणवत्ता देखिए आप। मैं अकेला ही वीडियो शूट कर रहा हूं, इसलिए आपको थोड़ा दिक्कत ज़रूर हो सकती है। इस तरह का दाना इसका बन के आया है। ये थोड़ा बेंड में दाना है, आप देख सकते हैं। थोड़ा इसमें घुमाव वाला दाना है। जो इस दाने का आकार है वो ग्यारह के साथ मेल खाता है। पीछे इसकी नोक निकली हुई है जिसको मूछ कहा जाता है। हाँ, आ, ये इसकी गुणवत्ता बहुत बढ़िया है। आ, आप जो फील्ड देख रहे हैं ये पूसा बासमती अठारह सैंतालीस का खेत है। दो एकड़ इधर लगी हुई है और दो ही एकड़ इधर लगी हुई है किसान दोस्तों, पूसा बासमती अठारह सैंतालीस। उसके बाद पच्चीस जुलाई के ये दो फील्ड लगे हुए हैं, आप देख सकते हैं इसमें। और जो एक अगस्त का फील्ड है वो हमारा ये वाला फील्ड है दोस्तों, पूसा बासमती अठारह सैंतालीस।
कोई कोई बैल इसमें सफ़ेद निकली है क्योंकि इसमें सुंडी का प्रकोप बहुत ज़्यादा आ गया था, लेकिन उसके बाद हम इसको कंट्रोल कर लिया है। आ, ये अपने फ्लावरिंग स्टेज के ऊपर है, लगभग ये अपनी फ्लावरिंग स्टेज को कवर कर चुकी है। इसका उत्पादन किया जाएगा। इस बीज की दो बार रोगिंग की गई है। इसमें कोई भी ऑफ टाइप प्लांट नहीं है। आप देख सकते हैं जो खेत है वो लगभग एक सरा है। बीज के उत्पादन के लिए तैयार किया गया है। आप देख सकते हैं कोई भी पौधा ऊपर नीचे नहीं है। इस इस वैरायटी की विशेष गुणवत्ता ही इसको दूसरी वैरायटियों से भिन्न करती है। मेरा आप सभी से अनुरोध रहेगा वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आप देख सकते हैं इसके दाने का जो आकार है वो बहुत बढ़िया है। ग्यारह एक के साथ मेल खाता हुआ इसका दाना है। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। इसी के साथ वार्ता को विराम देता हूँ। जय जवान, जय किसान।